वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको इसी तरह से और भी इंपॉर्टेंट जानकारी टाइम टू टाइम लेटेस्ट मिलती रहे। देखिए कोरोना वायरस की पहली इमेज, ऐसा दिखता है कोरोना वायरस। भारत में सामने आई कोरोना की पहली तस्वीर। कुछ इस तरह नजर आता है कोरोना वायरस। भारतीय वैज्ञानिकों ने जारी की covid-19 की पहली तस्वीर। देश में कोरोना की पहली तस्वीर आ गई है। सूक्ष्मदर्शी से ली गई इस तस्वीर से कोरोना वायरस के बारे में कई बातें पता चलती हैं। यह दूसरे कोरोना वायरस की तरह गोल है। यह करीब 70 से 80 नैनोमीटर है। पुणे के वैज्ञानिकों ने कोरोना की तस्वीर लेने में सफलता हासिल की है। इस तस्वीर के बारे में जानकारी Indian Journal of Medical Sciences में छपी है। यह जानकारी पुणे स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की रिपोर्ट पर आधारित है। यह भारत में covid-19 के टेस्ट के लिए नोडल सेंटर भी है। केरल में मिली महिला मरीज के गले में हुई खराश के लिए हुए सैंपल से ही कोरोना की ये तस्वीर खोजने में कामयाबी मिली है। केरल में ही भारत में कोरोना के पहले संक्रमित मरीज का पता चला था। 30 जनवरी को सामने आया था भारत में कोरोना का पहला case. Indian Journal of Medical Sciences में कहा गया है, कुल सात नेगेटिव स्टैंड वायरस पार्टिकल को स्कैन किया गया, एक वायरस पार्टिकल को अच्छी तरह से संरक्षित किया गया। वैज्ञानिकों ने यह भी बताया कि कोरोना के वायरस की तुलना दूसरे वायरस से करने पर पता चला कि यह आकार में बहुत छोटा है। कोरोना वायरस का स्ट्रक्चर क्राउन जैसा है, इसी वजह से इसे कोरोना नाम दिया गया है, जबकि फ्लू जैसे दूसरे सामान्य वायरस का आकार त्रिकोणीय होता है। इस वायरस की उत्पत्ति के बारे में जानने के लिए इसके ढांचे की स्टडी जरूरी है। इससे इस वायरस के इलाज के लिए वैक्सीन बनाने में मदद मिलेगी। बाद में दूसरे वैज्ञानिकों के साथ इस वायरस के संबंध के बारे में पता लगाने की भी कोशिश होगी। क्या है नोवल कोरोना वायरस? इसे नोवल कोरोना वायरस ही क्यों कहा गया है? आइए देखते हैं। 2019 नोवल कोरोना वायरस को 2019 एनसीओवी का नाम भी दिया गया है। इस वायरस की पहली बार चीन के वुहान में पहचान की गई। इस कोरोना वायरस के नाम में ही नोवल लगाया गया है, क्योंकि अब से पहले ये कभी भी कहीं भी नहीं पाया गया। कोरोना वायरस को इसका नाम लैटिन शब्द से मिला है। लैटिन में कोरोना का मतलब होता है क्राउन, हिंदी में कोरोना का मतलब होता है ताज। इस वायरस की सतह पर भी क्राउन की तरह स्पाइक्स की सीरीज बनी होती है, यहीं से इसे कोरोना नाम दिया गया है।
वैज्ञानिकों को मिली इस तस्वीर से ही अब कोरोना वायरस के इलाज का रास्ता साफ हो पाया है। फिलहाल इसके इलाज के लिए वैज्ञानिकों का रिसर्च जारी है। फिलहाल इसके टेस्ट के लिए कुछ ऐसी डिवाइस बन चुकी है जिनसे कोरोना का टेस्ट मिनटों में ही या पाँच मिनट में ही हो सकता है। उम्मीद है आपको कोरोना वायरस की ये महत्वपूर्ण जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और वीडियो से संबंधित यदि कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच.